Hello Dosto, स्वागत है एक नए वीडियो में और इस वीडियो में कुछ खास देखने को मिलेगा, कुछ नया सीखने को ज़रूर मिलेगा। दोस्तों, आम का सीज़न आ चुका है और इस मैंगो सीज़न मैं लेके आया हूँ एक बहुत ही धमाकेदार सीरीज़। इस सीरीज़ में आपको आम की फसल के बारे में, आम की बहुत सारी वैरायटीज़ के बारे में, आम की चटनी, आम का पना, मंडी में आम की बिक्री, पके आम का शेक और भी बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। साथ ही साथ में मैं आपको बताऊंगा कि आम की फसल में कितनी लागत लगती है और कितना प्रॉफिट बनता है। हमारे इस आम के बगीचे में कई वैरायटीज़ के आम के पेड़ हैं, जिनमें सबसे ज़्यादा दशहरी के पेड़, फिर लखनऊआ, चौसा, फजरी, मलका, आम्रपाली और बम्बैया भी शामिल हैं। इस सीरीज़ के वीडियोस टाइम टाइम पर आते रहेंगे। वीडियोस आपको कैसे लगते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लेकिन एक रिक्वेस्ट आप सभी से है कि अगर वीडियो अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, क्योंकि आपके और हमारे बहुत सारे ऐसे दोस्त होंगे जिन्होंने आम के पेड़, कटहल के पेड़ या गांव कभी नहीं देखा होगा, तो उन तक ये सीरीज़ पहुंचाने की जिम्मेदारी आपकी। तो चलिए शुरू करते हैं।
आज 6 सितंबर 2020 को इसमें पहली धुलाई होने जा रही है। वैसे तो आम के सीज़न में चार से पाँच धुलाई ज़रूरत के अनुसार जैसी ज़रूरत होती है वैसे होती हैं, और पहली धुलाई करीब करीब फरवरी और मार्च के महीने में होती है। लेकिन ये धुलाई इसलिए कराई जा रही है क्योंकि बाग में मकड़ी के जाले बहुत सारे लग गए हैं, जिसकी वजह से आम की फसल को नुकसान हो जाता है, इसलिए ये धुलाई कराई जा रही है। इसका नाम है लांबा इंसेक्टिसाइड। ये मकड़ी के जालों के लिए बहुत ही कारगर है। और ये ट्रैक्टर आ गया है, यहाँ पे टैंकर इसमें लगा हुआ है, इसमें पानी भरा हुआ है और ये करीब करीब एक टैंकर में डेढ़ लीटर दवाई डाली जाएगी। इसके साथ साथ यहाँ पर नमक भी लाया गया है। ये मैं बारह किलो नमक लाया हूँ करीब करीब चार टैंकर में डालने के लिए, धुलाई के लिए। और ये है टाटे सॉल्ट, टाटा का डुप्लीकेट प्रोडक्ट। वैसे इसके टेस्ट से फ़र्क नहीं पड़ता है, ये दस रुपये का एक पैकेट आता है वैसे, लेकिन इसको सिर्फ़ और सिर्फ जालों को हटाने के लिए डाला जाएगा। दोस्तों, बहुत सारे लोग पूछते हैं कि बाग में इतनी ऊपर दवाई कैसे जाती है, तो मैं आपको दिखाता हूँ कि इतनी ऊपर छिड़काव कैसे किया जाता है। Hello Dosto, तो आज है दस फरवरी और मैं आ गया हूँ अपने बगीचे में फिर से एक बार। यहाँ पर मुझे आज कुछ काम मिला है, जैसे कि एक लेबर को कुछ खाद डालने को बोली गई थी पेड़ों के नीचे, जिससे कि ग्रोथ उनकी और अच्छी हो जाए, लेकिन उसने पास में ही बिल्कुल खाद को डाल दिया है पेड़ों के बिल्कुल पास में, जिस वजह से उसमें गर्मी ज़्यादा बनने लगती है पेड़ों में, तो ग्रोथ नहीं हो पाती है, कुछ नुकसान हो जाता है। इसलिए उसको दूर करना होगा खाद को पेड़ों से, जिसके लिए मैं लाया हूँ यहाँ पे फावड़ा, ये जिसकी मदद से ये किया जाएगा। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये खाद है, गोबर की खाद होती है वैसे ये, इसको पास में नहीं डालना चाहिए, थोड़ा दूर ही डालना चाहिए पेड़ों से, ताकि जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो पेड़ आराम से ले सकें। नमस्कार दोस्तों, आज है 16 फरवरी और मैं आ गया हूँ दोबारा अपने बाग में। ये एक नया बाग है जो करीब मेरे घर से दो किलोमीटर अंदर के साइड में पड़ता है और ये अभी नया लिया गया है, जिसमें चौसा और लखनऊआ के पेड़ हैं। वैसे तो किंग ऑफ मैंगोज़ दशहरी को बोलते हैं, लेकिन चौसा आम भी काफ़ी टेस्ट के लिए फ़ेमस है और ये सबसे लास्ट में आता है, मतलब दशहरी वगैरह टूट जाती है उसके बाद फिर लास्ट में आता है। इसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब होता है। तो अभी हम लोग आए हैं इसकी धुलाई कराने।
आम के पेड़ को अंदर से घुस के बुरादा बनाने वाला कीड़ा इसमें लगा था, जो कि इसको काट के निकाला जा रहा है।
Hello Dosto, करीब 20 दिन पहले धुलाई हुई थी बाग की और आज फिर से बाग की धुलाई होने जा रही है, क्योंकि इसमें एक कुछ अजीब टाइप का कीड़ा होता है जिसका नाम लासी होता है। मतलब वो भुनगा टाइप का होता है, वो पानी निकालता रहता है थोड़ा-थोड़ा, जिसके वजह से जो इसमें बौर आया होता है वो नुकसान उसमें बहुत ज़्यादा हो जाता है और वो बौर जलने लगता है, मतलब जल जाता है। तो इधर अभी आ गए हैं, यहाँ पे बौर लगा हुआ है और आप देख पा रहे हैं ये जो पत्ते हैं, पत्तों पर थोड़ा-थोड़ा पानी जैसे टाइप का आ गया है। ये लगातार बारिश के फॉर्म में थोड़ा-थोड़ा ऊपर से बरसता रहता है और ये बहुत ज़्यादा नुकसान कर जाता है पेड़ों को, तो इसलिए इसकी धुलाई करानी तुरंत आवश्यक हो जाती है। लेकिन ऐसा भी होता है जैसे आपने धुलाई करा दी तो उसके बाद बगल में जो आपके बाग हैं उन्होंने धुलाई नहीं कराई, तो उन्होंने नहीं कराई, आपने करा ली, तो जो कीड़े हैं आपके में चले गए धुलाई के बाद, लेकिन उनके में हैं तो उनके में से फिर से आपके में आ गए, तो ये भी एक लॉस रहता है। लेकिन फ़िलहाल अपने में तो करानी ही पड़ेगी। यहाँ पे जैसे आप देख पा रहे हैं ये पानी की बूंदों के जैसे पड़ गया है जगह जगह और ये पूरे बाग में धीरे धीरे फैल जाता है, तो ये नुकसान कर जाता है, क्योंकि अभी तो ये जो बौर है इसमें आया है ये बहुत ही छोटा है, उसमें अभी आम नहीं निकला। इसका नाम एक का है इनकम और एक का नाम है मंत्रा। और ये दोस्तों एक टैंकर की है, एक टैंकर में है जो हमारा बाग है ये धुल जाएगा। और साथ में आपको बता दें कि ये जो दवाई मिली है ये दो हज़ार रुपये की मिली है एक टैंकर के लिए, और दो टैंकर की आई है, मतलब दूसरा वाला दूसरे बाग में धुलाई जाएगी। और ये दोस्तों अब की बार की तीसरी धुलाई होगी, दो धुलाई इससे पहले हो चुकी हैं। दोस्तों चौदह मार्च है आज, और आज फिर से एक बार बाग की धुलाई की जा रही है। अभी दो हफ्ते डेढ़ हफ्ते पहले करीब इसकी धुलाई हुई थी और फिर से इसलिए हो रही है क्योंकि भुनगा जो लासी वाला होता है वो भी गया नहीं है। और साथ में ये जो डिब्बा है इस डिब्बे में है एक लीटर नीम का तेल, जिसके साथ 100 ग्राम सर्फ एक्सेल डिटर्जेंट डाला गया है और एक लीटर गर्म पानी मिलाया गया है ताकि भुनगा अच्छे से ख़त्म हो सके। और दोस्तों ये है छोटे छोटे कटहल, धीरे धीरे बड़े होंगे, आपको दिखाते रहेंगे कैसे हैं ये, लेकिन अभी तो ये बहुत छोटे हैं और पेड़ इसका काफ़ी बड़ा है। ये देखिए इतना बड़ा है। जितनी ज़्यादा आम की पैदावार होती है उतनी ही ज़्यादा समस्याएं आती हैं आम को बचाने में। मलिहाबाद बेल्ट में इस बार बहुत ज़्यादा ही बौर आ गया। ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा आम की पैदावार होगी, लेकिन उसको बचाने के लिए बहुत ज़्यादा प्रयत्न करने पड़ रहे हैं। जैसे कि तीन बार धुलाई अभी कराई जा चुकी है और अभी मैं बाग आया था तो मैंने देखा कि यहाँ पे एक छोटा सा कीड़ा होता है, रूजी उसको बोलते हैं, वो लग गया है। आम बड़े भी होने लगे हैं धीरे धीरे इसमें, लेकिन वो जो कीड़ा लग गया है उसकी वजह से ये होता है कि आम थोड़ा दागी हो जाता है, ऊपर से काले कलर का हो जाता है। और अगर इसकी केयर नहीं की गई टाइम पर, इसकी धुलाई नहीं हुई अच्छे से, तो ये जब आम बड़ा होने लगेगा तो उस पर वो छोटा सा कीड़ा रेंगता रहता है और पूरे आम को काला कर देता है। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि इसको धुलाया जाए। तो धुलाई इसकी होगी अगले दिन, ताकि इसमें जो छोटे छोटे कीड़े हैं वो नष्ट हो सकें। दोस्तों बाग की चौथी धुलाई हो चुकी है और आज है एक अप्रैल। ये चौथी धुलाई हुई है करीब करीब दो महीने के अंदर और इसमें आप देख सकते हैं कि चार धुलाई हो चुकी हैं, क्योंकि इतना ज़्यादा फसल आ गई है और बौर भी काफ़ी आया था, आम भी काफ़ी लग गए हैं। तो उसकी केयर भी करना ज़रूरी है, क्योंकि अगर नहीं करेंगे तो आम में वो जो रूज़ी कीड़ा लगा होता है उसकी वजह से आम में थोड़े थोड़े काले काले दाग पड़ जाते हैं। पिछले साल यही हुआ था लॉकडाउन के टाइम पर कि इतना ज़्यादा कालापन उस पर आ गया था तो आम का रेट काफ़ी डाउन हो गया था। तो इसलिए ज़रूरी है कि टाइम टाइम पर इसकी धुलाई कराते रहें। और अभी आम का साइज़ इतना हुआ है, जैसा आप देख पा रहे हैं, छोटा छोटा है, लेकिन अभी ठीक ठाक हो रहा है इसका। ये देखिए।
दोस्तों, हम लोग यहाँ जैविक तरह से आम की फसल नहीं कर सकते हैं क्योंकि इतने ज़्यादा कीड़े हो जाते हैं जिनको नष्ट करने के लिए पाँच से छः बार धुलाई अनिवार्य हो जाती है। एक टैंकर धुलाई में करीब दो हज़ार से पच्चीस सौ रुपये तक दवा लगती है और पाँच सौ रुपये धुलाई चार्जेस लगते हैं। और इस एक बीघे की बाग में अभी तक चार बार धुलाई हो चुकी है और करीब 10 से बारह हज़ार रुपये का खर्चा आ चुका है। और वीडियो आपको अच्छा लगा तो दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.